नमस्कार दोस्तों स्वागे थे आप सभी लोगों का एक बार फिर से दोस्तों 12 नवंबर 2023 दिन रविवार दिवाली बना दिव्य और दुरलब महाशुब सयोग छे राशियां होंगी करोरपती जी हाँ दोस्तों मालक्ष्मी के आशिरवाद से 12 नवंबर दिवाली के दिन बन रही महाशुब सयोग महालक्ष्मी योग में 12 राशियों में से 6 राशिवालों की किस्मत चमकने वाली है ये 6 राशिवाले इस दिवाली को करोरपती बनने वाले हैं ये छे राशी वाले माला माल होने वाले हैं स्वयम धन की देवी मालक्ष्मी इस दिवाली इन छे राशी वालों के घर पधार रही है जिससे इन छे राशी वालों के जीवन के सभी दुख दर्द और कष्ट मिटने वाले हैं और इन छे राशी वालों के जीवन में होगी अपार खुशियां ही खुशियां जिससे ये छे राशी वालों का जीवन बदल जाएगा जी हाँ दोस्तों कौन कौन सी है वो छे भागेशाली राशियां जो मा लक्ष्मी की क्रेपास से 12 नवंबर 2023 दिवाली के दिन बन रहे मा लक्ष्मी योग में करोडपती बनने वाली हैं ये छे राशी वाले धन से माला माल होने वाले हैं इस वीडियो में हम आपको उनी छे भागेशाली राशियों के बारे में बताने वाले हैं इसलिए आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें बिल्कुल भी इस वीडियो को आप मिस ना करें क्योंकि इन छे राशी वालों के लिए बहुती महत्वपोन रहने वाला है दोस्तों वीडियो शुरू करें सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं मालक्ष्मी के सच्चे भगते इस वीडियो को एक लाइक अभी करें कमेंट बॉक्स में जै मालक्ष्मी जरूर लिखें जिसे मालक्ष्मी का आशिरवात आपको सीधे प्राप्त हो सकें साथी साथ चैनल पर नए हो तो चैनल को सबस्क्राइब करें बेल आइकोन को प्रेस करें और जादा सी जादा इस वीडियो को अपने दोस्तों में शेर करें दोस्तों आपको बता दे दिवाली पर पूरे पूरा देश छोटे छोटे दीपों की रोशनी से जगमगा उठता है इस साल दिवाली 12 नवंबर 2023 दिन रविवार को पड़ रही है धन तेरस से भाइदूच तक करी 5 दिनों तक चलने वाला दिवाली का त्योहार बारत और नेपाल समेट दुनिया के कही देशों में मनाया जाता है दिवाली को दीप उत्सव भी कहा जाता है क्योंकि दिवाली का मतलब होता है दिवाली की अवली यानि पंक्ती दिवाली का त्योहार अंधकार पर प्रकाश की विजय को दर्शाता है हिंदु धरम के अलावा बौध जैन और सिक धरम के अनुयाई भी दिवाली मनाते हैं जैन धरम में दिवाली को भगवान महावीर के मोक्ष दिवस के रूप में मनाया जाता है इस दिन गरों में मा लक्ष्मी और भगवान गणेश जी का पूजन किया जाता है और ये पर्व हर्शो उलास और सुक्सम्रधी का प्रतीक माना जाता है दिवाली हर साल कार्थिक मास के कृष्न पक्ष की अमावस्य तिथी को पढ़ती है जीहां दोस्तों दिवाली का शुब महर्त बता दे इस बार भारत में 12 नमबर अमावस्य तिथी पर रही है कार्थिक अमावस्य तिथी की शुरुवात 12 नमबर 2023 दोपहर 2 बच कर 44 मिनिट से लेकर कार्थिक अमावस्य की तिथी की समापती 13 नमबर 2023 दोपहर 2 बच कर 56 मिनिट पर होगी दिवाली 2023 लक्ष्मी पूजा का महर्त लक्ष्मी पूजा प्रदोश काल का समय है शाम पांच बचकर 49 मिनिट से लेकर रात 7 बचकर 35 मिनिट बारा नवंबर 2023 को व्रिशप काल का समय है शाम पांच बचकर 49 मिनिट से लेकर रात 7 बचकर 35 मिनिट तक लक्ष्मी पूजा निशिता काल समय है 12 नवंबर 2023 को रात 11 बचकर 49 मिनिट और 13 नवंबर 2023 प्रातह 12 बचकर 32 मिनिट तक आपको बता दे इस दिवाली मालक्ष्मी के आशिरवात से महाशुब सयोग मालक्ष्मी योग अमृत सिध्धी योग का निर्बान हो रहा है जिससे इस बार की दिवाली का महत्व और अधिक बढ़ गया है दिवाली पर मालक्ष्मी की पूजा का विशेश विधान है इसी दिन संध्या और रातरी के समय शुब महुर्त में मालक्ष्मी विग्न हर्ता भगवान गणेश और मातर सरस्वती की पूजा और आराधना की जाती है पुरानों के अनुसर कार्थिक मास की अंधेरी रात में मालक्ष्मी स्वयम भूलोक पर आती है और हर घर में ही विचरन करती है इस दोरान जोगर हर प्रकार से स्वच और प्रकाशित होता है वहाँ वे अंश रूप में ठेड़ जाती है इसलिए दिवाली पर साफ सफाई करके विदिविधान से पूजा करने से माता लक्ष्मी की विशेश क्रिपा आपको प्राप्त होती है लक्ष्मी पूजा के साथ साथ कुबेर पूजा भी की जाती है पूजन के दोरान इन बातों का आपको ध्यान रखना चाहिए दिवाली के दिन लक्ष्मी पूजन से पहले घर की साफ सफाई करें और पूरे घर को गंगाजल से शुद्ध करें साथी घर के द्वार पर रंगोली और दिये लगाएं पूजा स्थल पर एक चौकी रखें और लाल कपड़ा विछा कर उस पर लक्ष्मी जी और गणेशी की मूर्ती आप रखें या दिवार पर लक्ष्मी की लक्ष्मी जी का चित्र लगाएं चौकी के पास जल में भरा हुआ एक कलश रखें और माता लक्ष्मी और भगवान गड़ेश जी की मूर्ती पर आप तिलक लगाएं और दीपक जलाकर जल, मौली, चावल, फल, गुड, हल्दी, अबीर, गुलाल, आदी, अरपित करें और माता लक्ष्मी जी की सुती करें इसके साथी देवी, सरस्वती, मा काली, भगवान, विश्नु और कुबेर देव जी की भी आप पूजा विधी विधान से करें श्रधा भाव से करें मा लक्ष्मी पूजन उस दिन पूरे घर परिवार को एकत्रित होकर करना चाहिए लक्ष्मी पूजन के बाद तिजोरी भाई खाते की भी पूजा करें पूजन के बाद शधा अनुसार जरूरत मंद लोगों को मिठाई और दक्षना दें इसे माता लक्ष्मी प्रसन हो जाती है और आपके घर में धन के भंडार भरे रहते हैं चले अब बात कर लेते हैं उन खुशनसीब और भागेशाली राश्यों के बारे में जो कि मालक्ष्मी के आशिरवाद से इस दिवाली बन रहे मालक्ष्मी योग माशुब संयोग अमरित सिद्धी योग में करोरपती बनने वाली हैं ये छे राशी वाले धन से माला माल होने वाले हैं और धन की देवी मालक्ष्मी इन छे राशी वालों के घर इस दिवाली पधार रही है जिसे इन छे राशी वालों को करोड़ पती बनने से कोई नहीं रोक सकता ये छे राशी वाले धन से माला माल होने वाले हैं जी हाँ दोस्तों जिन कुछ नसीब भागेशाली छे राश्यों के बारे में हम बात कर रहे हैं उन शे कुछ नसीब और भागिशाली राश्यों में जो पहली राशी आती है वो है मिथुन राशी दोस्तों मिथुन राशी वालों को बता दे मा लक्ष्मी की विशेश कृपा इस दिवाली आपके उपर पड़ रही है माता लक्ष्मी आपके उपर इस दिवाली महरबान रहने वाली है पिछले समय में आपके जीवन की जितनी भी समस्या है वे अब इस दिवाली समाप्त हो जाएगी आप लोगों के घर परिवार में खुश्यों का माहोल रहेगा चारों तरफ से आपको धनलाब प्राप्ती हो सकती है अनेकों धनलाब प्राप्ती के योग मितुन राशी वालों इस दिवाली आपके लिए बन रहे हैं जिसे आपकी आर्थिक सिती काफी अच्छी होने वाली है बिजनिस करने वाले लोगों को अपने बिजनिस भी लाब मिलेगा साथी साथ बिथुन राशी वालों आप इस दिवाली नया वाहन या मकान भी खरीद सकते हैं इसके भी प्रबल योग बन रहे हैं साथी साथ यदि आप नौकरी करते हैं तो नौकरी में प्रमोशन हो सकता है या वेतन वृधी हो सकती है यदि नौकरी प्राप्ती के लिए कोई प्रयास चल रहा है तो जल्द से जल्द वो प्रयास भी सफल हो सकता है आपको मंचाह रोजगार भी प्राप्त हो सकता है प्रेम करने वाले लोगों को उनके प्रेम में सफलता मिलेगी कहना गलत नहीं होगा मिथुन राशी वालों इस दिवाली माता लक्ष्मी की कृपा से आपको चारों तरफ से धन लाब होगा साथी साथ घर परिवार में कुश्यू का माहूल बना रहेगा साथिसा जो कारे पिछले कुछ समय से रुके हुए थे वे कारे भी आपकी सफल होंगे यदि कोट कचेरी से जुड़ा कोई मामला चल रहा है तो उसमें भी आपको जल्द से जल्द चुटकारा मिल सकता है यदि कोई कर्ज चल रहा है उसे कर्ज से भी आपको चुटकारा मिल सकता है साथी साथ जो लोग बिजनस करते हैं उनको बिजनस में अपार सफलता प्राप्त होगी मितुन राशी वालों आप अपने प्रयास में तत्पर रहें प्रयास में लगे रहें, आपको सफलता अविश्य मिलेगी, क्योंकि मा लक्ष्मी के क्रिपा से ही ये समय आपके पक्ष्च में है, इस समय का भरपूर लाब उठाएं, मैनत से आगे बड़ें, अपने आप पर भरोसा रखें, सफलता आपके कदम चुमेगी, मातल लक्ष्मी की आपको प्राप्ती होगी, समय आपके पक्ष्म में है, दोस्तों इस लिस्ट में जो अगली खुशनसीब और भागेशाली राशी आती है, वो है तुला राशी, तुला राशी वालों को बता दे कि धन की देवी मातल लक्ष्मी, इस दिवाली आपके उपर बेहद प्रसन है, आपके उपर अपार क्रिपाद रिष्टी बरसाने वाली है, जिसके वज़े से ही तुला राशी वालों आपके जीवन में आने वाले धन समन्दित सभी परेशानिया दूर हो जाएंगी, आप अपने कारेशितर में अपार सफलता प्राप्त करेंगे, चारु तरफ से आ आपको धन प्राप्ती के अनेकों अवसर प्राप्त होंगे, मातल लक्ष्मी की क्रिपा से ही धन कमाने के मार्ग में आने वाले सभी बाधाएं अब दूर होंगी, आप अपने कारेशितर में तेजी से आगे बढ़ेंगे, आपने अपने जीवन में सोचा भी नहीं होगा, इतना आपको इस समय धन लाब होने वाला है, आपके जीवन में चारों तरफ से ही पैसों का आगमन होगा, आएक के नए स्तोत्र आपको प्राप्त होंगे, नौकरी पेशा वाले व्यक्तियों की आए में व्रिदी होने के साथ साथ पदोनती होने की भी पूरी संभावना है मातलक्ष्मी की कृपा तुलाराशी वालों इस दिवाली आपके उपर विशेश रूप से पढ़ रही है, व्यापार की शेत्र में अचानक आपको लाब होगा, धनलाब के जबरदस्त योग बन रहे हैं, ग्रैस्त जीवन में सुक्ष शान्ति रहेगी मातलक्ष्मी की विशेश कृपा तुलाराशी वालों आपके उपर पढ़ रही है, जिसे आपके जीवन में होंगे अब अपार खुशिया ही खुशिया, साथी साथ यदि आपको व्यापार शुरू करने को लेकर योजना बना रहे हैं, तो योजना आपकी अविशे सफल हो क्योंकि इस दिवाली समय पूर्ण रूप से आपके पक्ष में हैं, तुलाराशी वालों मातलक्ष्मी की कृपा से इस समय का भरपूर लाब उठाएं और समय को अपने हाथ से ना जाने दें, दोस्तों इस लिस्ट में जो अगली कुश नसीब और भागेशाली राशी आती योग में मेश राशी वालों की किस्मत चमक जाएगी, इनके घर खुशी का माहोल रहेगा, मालक्ष्मी की कृपा दश्टी इनके घर लगातार बनी रहेगी, जिससे आपके घर परिवार की हर प्रकार की समस्याएं दूर होंगी, मालक्ष्मी की कृपा से ही आपको चारों तरब से धनलाब होगा, व्यापारी लोगों को धनलाब के योग बन रहे है, धार्मिक कार्य आपके घर परिवार में ही संपन हो सकते हैं, नए कार्य को करने के लिए ये समय आपके लिए अनुकूल है, जो भी आप नए कार्य का शुबारंब करेंगे, उसमें आपको निश मालक्ष्मी की क्रिपा से आप लोगों को कर्ज से भी मुक्ति मिल जाएगी मेश राशी वालों ये आपका जो कर्ज चल रहा है उस कर्ज से भी आपको छुटकारा मिल जाएगा अकस्मिक धनलाब के जवरदस्त योग राज्योग मेश राशी वालों इस दिवाली आपके लिए बन रहे हैं, मालक्ष्मी की क्रिपा से आपकी आर्थिक सिति मजबूत होगी मेश राशी वालों को हर कार्य में सफलता मिलेगी साथी साथ नौकरी में प्रमोशन से धनलाब हो सकता है कहना गलत नहीं होगा ये दिवाली मालक्षमी के आशिरवाद से आपके लिए अत्यंत लाबकारी और भौती भागेशाली साबित होने वाली है चारों तरफ से आपको लाब ही लाब मिलने वाला है दोस्तों इस लिस्ट में जो अगली खुशनसीब और भागेशाली राशी आती है वो है सिंग राशी सिंग राशी वालों को बता दें कि मातालक्षमी की विशेश कृपा इस दिवाली आपके उपर पढ़ रही है जिसके कारण आपको अब बहुत फायदा मिलने वाला है आपको अपने जीवन में सफलता मिलने वाली है साथी साथ विध्यारतियों के लिए समय बहुत ही अच्छा साबित होने वाला है आपको अपने प्रतियोगी परिक्षाओं में सफलता प्राप्त होगी आपके साथ आपका मन पढ़ाई में भी लगेगा आपको अपने कारिशेतर में किसी भी प्रकार की कोई बड़ी खुशकबरी मिल सकती है जिसकी वज़े से ही आपको चारों तरफ से लावी लाव मिलेग मा लक्ष्मी की क्रिपा से आपके जीवन में आपको अचानक धनलाब की प्राप्ति हो सकती है आपका मानसिक स्वास्तिय ठीक रहेगा मा लक्ष्मी की क्रिपा से इस दिवाली आपके घर परिवार में खुश्यू का माहोल रहने वाला है साथी साथ संतान प्राप्ति का भी आपको सुख प्राप्त हो सकता है साथी साथ आपको ये भी बता दे जो व्यापारी हैं सिंग राशी के व्यापारियों को व्यापार में अपार सफलता प्राप्त होगी धनलाब प्राप्ती के योग बन रहे हैं साथी साथ यदि आपने किसी को पैसा उधार दिया हुआ है, तो वो पैसा भी आपको मिल सकता है, प्रबल योग इसके बन रहे हैं, साथी साथ प्रेम करने वाले लोगों को प्रेम में सफलता मिलेगी, प्रेम सम्मंदित मामलों के लिए ये समय बहुत ही शुब साबित होने पाला है, साथी साथ आपको बता दे यदि आप नौकरी की तलाश में हैं, तो आपको मन चाहा रोजगार प्राप्त हो सकता है, साथी साथ यदि आप नौकरी करते हैं, तो नौकरी में प्रमोशन के भी योग हैं, वेतन विधी के भी योग हैं, और साथी सरकारी नौकरी के ज पर पासे आपके लिए खुश्यों की सौगात लेकर आई है आप चारू तरफ से बड़ी-बड़ी खुशकब्रियां प्राप्त कर सकते हैं बड़े-बड़े धनलाब की प्राप्ती होगी जिसे आपका जीवन खुश्यों से भर जाएगा आपकी खुश्य का ठिकाना नहीं र किस्ट में जो अगली खुशनसीब और भागेशाली राशी आती है दोस्तों वो है कुम राशी जी हां दोस्तों कुम राशी वालों को बता दे धनकी देवी माता लक्ष्मी आपके उपर इस दिवाली सबसे अधिक महरवान रहने वाली है आपके उपर लगातार माता के हुए थे वे भी अब सफलता पूर्वक पूरे हो जाएंगे अगर आपने किसी को पैसा उधार दिया है तो वो पैसा भी आपको वापस मिलने की पूरी संभावना बनी हुई है साथी साथ आप अपनी सभी कर्दों से मुक्ती पाने में भी काम्याब रहेंगे आपके द् अचानक धनलाब होगा और घर परिवार्मी सुक्षांती का वातावरन बना रहेगा कुम राशी वालों आपके उपर माता लक्ष्मी की कृपा बनी रहेगी साथी साथ यदि आप कोई नया वाहन या मकान खरीदने को लेकर योजना बना रहे हैं ये योजना सफल होगी से इस दिवाली आपको चारों तरफ से धनलाब प्राप्ति के अनेकों योग बन रहे हैं जबर्दस्त धन प्राप्ति के संकेत इस दिवाली आपके लिए बनते हुए नजर आ रहे हैं आपको चारों तरफ से धनलाब होगा घर परिवार में खुश्यों का माहोल रहेगा मा मा लक्ष्मी की कृपा कुम राशी वालों इस दिवाली आपके उपर विशेश रूप से पड़ रही है इस समय का भरपूर लाव उठाएं समय को अपने हाथ से ना जाने दें जिहां दोस्तों इस लिस्ट में जो अगली राशी है वो है कन्या राशी कन्या राशी वालों को इस दिवाली मा लक्ष्मी की क्रिपा से आप दिन दुगनी राच चोगनी तरक्की करेंगे मा लक्ष्मी की क्रिपा से व्यापार के शेत्रमी किये गए व्यापार के लिए किये गए प्रयास सब सफल होंगे साथी साथ नौकरी की दिशा में चल रहे प्रयास जल्दी सफल हो साथी साथ जीवन साथी की तरफ से कोई खुशखबरी आपको मिल सकती है मालक्षमी की कृपा से कन्या राशी वालों आपको नौकरी प्राप्ति के भी योग बन रहे हैं यदि आप नौकरी करते हैं, तो नौकरी में पदोनती के साथ साथ वेतन विधी के भी योग रहेंगे, साथी साथ आप इस समय कोई नया वाहन या मकान भी खरीच सकते हैं, इसके भी प्रबल योग बन रहे हैं, साथी साथ कन्या राशी वालों सामाजिक शेत्र में आपको कारों तरफ से अब इस दिवाली लाभी लाभ मिलने वाला है, जो व्यक्ति विध्यारती हैं, उन्हें शिक्षा के शेत्र में सफलता प्राप्त होगी, संभावना बन रही है कि आपके द्वारा किये गए सभी प्रयास बहुती आसानी से सफल हो जाएंगे, आप बड़ी से बड़ी मुश्कलों का समाधान निकाल लेंगे, कन्याराशी वालों आपके घर परिवार में खुश्यों का माहोल रहेगा, इस दिवाली धन की देवी मा लक्ष्मी दोनों हातों से ही धन की बरसात करने वाली है, धन प्राप्ति के अनेको योग कन्याराशी वालों आपके लिए बन रहे हैं ये दिवाली आपके जीवन में चार चांद लगाने वाले हैं आप दिन दुगनी राज चोगनी तरक्की करेंगे इस समय का भरपूर लाप उठाएं समय को अपने हाथ से ना जाने दें दोस्तों ये थी वो भागिशाली राशिया जो कि मा लक्ष्मी की क्र क्रिपा से इस दिवाली करोडपती बनने वाली है ये छे राशी वाले धन से माला माल होने वाले हैं मा लक्ष्मी की क्रिपा से इस दिवाली इन छे राशी वालों को अनेक पकार के लाब धन लाब और बड़ी-बड़ी सफलताओं की प्राप्ती होने वाली है जिससे ये छ राशीवानों का जीवन बदल जाएगा मालक्ष्मी का आशिरवात आप सभी को प्राप्त हो सची दिल से कमेंट बॉक्स में जै मालक्ष्मी अविश्य लिखी वीडियो को लाइक और शेर करें जै मालक्ष्मी